हेलो गाइस, मैं राकेश कुमार आज आपके लिए फिर से लेकर आया हूँ ग्रेविटेशनल फील्ड का एक लेक्चर। गाइस, इस लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे ग्रेविटेशनल फील्ड के बारे में कि ग्रेविटेशनल फील्ड क्या होती है, ये क्या है फील्ड का ग्रेविटी हम लोग पढ़ते हैं, ग्रेविटेशनल फोर्स पढ़ते हैं, ग्रेविटेशनल फील्ड पढ़ते हैं, ग्रेविटेशन पोटेंशियल पढ़ते हैं, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल है ना। तो ये क्या है, पोटेंशियल क्या है, फील्ड क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स क्या है, और फिर फोर्स ऑफ ग्रेविटी क्या है। तो आई थिंक ये ग्रेविटेशनल फोर्स और फोर्स ऑफ ग्रेविटी के बारे में तो आप लोगों ने बहुत आ, अच्छे तरीके से आप लोगों ने पढ़ा होगा, क्योंकि बहुत ही इजी टॉपिक है। बट ग्रेविटेशनल फील्ड में बहुत ज़्यादा बच्चों को प्रॉब्लम होती है। दूसरी चीज़ क्या होती है कि स्फीयर की वजह से, एक सॉलिड स्फीयर की वजह से ग्रेविटेशनल फील्ड निकालना, होलो स्फीयर की वजह से ग्रेविटेशनल फील्ड निकालना, रिंग के वजह से ग्रेविटेशनल फील्ड फाइंड करना, या फिर हाफ रिंग हो, क्वार्टर रिंग हो, है ना। तो इन सब का जो है वो डाउट आज हम क्लियर करने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आप हेडिंग लगा लीजिए, ग्रेविटेशनल, ग्रेविटेशनल फील्ड, जिसको हिंदी में बोलते हैं बच्चों गुरुत्वीय क्षेत्र। हिंदी में इसे क्या बोलते हैं? गुरुत्वीय क्षेत्र। हमारा लुक थोड़ा कटप्पा की तरह लग रहा है, लेकिन मैं कटप्पा की तरह मैं हूँ नहीं, मैं बिल्कुल सीधा साधा इंसान हूँ, ठीक है। नेचर हमारा बिल्कुल एकदम कटप्पा की तरह बिल्कुल सीधा साधा शराफत का है, लेकिन मैं वो ठीक, वो अलग है कि हम, हम थोड़ा सा लुक के वजह से थोड़ा सा साउथ मूवी का विलेन की तरह दिख रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्यारा सा क्यूट सा टॉपिक ग्रेविटेशनल फील्ड। और इसी को बहुत सारे आपने बुक्स में पढ़ा होगा कि gravitational field intensity, gravitational field intensity. तो आज जो है वो हम पर्दा उठाने वाले हैं ग्रेविटेशनल फील्ड के ऊपर से या फिर ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी के ऊपर से। बच्चों ग्रेविटेशनल फील्ड, इसके बारे में आप लोगों ने सुना होगा कि क्या होता है। आपने सुना होगा कि अंतरिक्ष में बहुत सारे एस्टेरॉयड है, बहुत सारे उल्कापिंड है, बहुत सारे उल्कापिंड, बहुत सारे एस्टेरॉयड। हाँ, वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो बिल्कुल सब्र के साथ आप हमारे साथ वीडियो लेक्चर में बने रहें। आपको मैं बिल्कुल एक एक पॉइंट बहुत ही अच्छे तरीके से समझाऊंगा, बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझाऊंगा, क्लियर। और कम से कम पाँच से दस मिनट तक वीडियो लेक्चर जरूर देखें, क्योंकि आप होता है क्या कि बच्चे पाँच से दस सेकंड वीडियोस देखते हैं, इसके बाद फिर वीडियो को खत्म करके फिर दूसरा वीडियो में लग जाते हैं। तो देखिए ऐसे आप किसी भी चैनल्स का वीडियोस देखें आपको कुछ समझ में नहीं आने वाला। तो प्लीज़ आप हमारे साथ लेक्चर में बने रहे, पाँच से दस मिनट लेक्चर को देखें, तब आपको वीडियो समझ में आएगी, ठीक है, कि वीडियो का क्या इंपॉर्टेंस है, इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंस टॉपिक डिस्कस की गई, कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए गए हैं, ठीक है।
तो होता है क्या कि हमारे इस यूनिवर्स में, इस अंतरिक्ष में बहुत सारे एस्टेरॉयड है, बहुत सारे उल्का पिंड है, और वो एस्टेरॉयड कहीं ना कहीं गति कर रहे होते हैं, मोशन कर रहे होते हैं। और कहा जाता है कि जब एस्टेरॉयड हमारे अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड में आ जाती है, ध्यान से सुनने का यहाँ पे बहुत अच्छा स्टोरी है क्या, कि जब एस्टेरॉयड या फिर उल्का पिंड हमारे अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड यानी कि गुरुत्वीय क्षेत्र के में आ जाती है तो अर्थ उसके ऊपर एक ग्रेविटेशनल फोर्स लगाता है, यानी कि गुरुत्वीय बल लगाता है। और उस ग्रेविटेशनल फोर्स यानी कि उस गुरुत्वाकर्षण बल से उस उल्का पिंड को, उस एस्टेरॉयड को अर्थ अपनी सेंटर की ओर अट्रैक्ट करना शुरू करता है। क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स कैसा है, तो एक अट्रैक्टिव फोर्स है, अट्रैक्ट करता है, अट्रैक्टिव फोर्स है। तो वो क्या करता है कि वो उसे अपने सेंटर की ओर, अर्थ अपने सेंटर की ओर उस उल्का पिंड को यानी कि उस एस्टेरॉयड को अट्रैक्ट करता है। तो फाइनली वो उल्का पिंड अर्थ की ओर मूव करना शुरू कर देती है। और जब वो एस्टेरॉयड अर्थ की ओर मूव करना शुरू करती है तो अर्थ की तरफ आते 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 जैसे ही वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में इंटर करता है, क्या होता है कि जैसे ही वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में इंटर करता है तो अर्थ के एटमॉस्फेयर के साथ में उस उल्का पिंड के साथ में क्या होता है कि अर्थ का एटमॉस्फेयर फ्रिक्शन की वजह से, जब फ्रिक्शन होती है, घर्षण होती है, फ्रिक्शन होती है, तो घर्षण की वजह से, फ्रिक्शन की वजह से उस उल्का पिंड में क्या होता है कि आग लग जाती है। क्योंकि फ्रिक्शन होगी, फ्रिक्शन होगी तो हीट जनरेट होगा, और हीट जनरेट होगा तो क्या होगा कि आग पकड़ लेगी, आग लग जाती है। और फाइनली वही उल्का पिंड हमें आग के गोले में गिरता, आग के गोले के रूप में गिरता हुआ दिखाई पड़ता है। और हम क्या कहते हैं कि भाई देखो वो किसी का आत्मा उड़ के जा रहा है, तो कुछ तो कुछ अलग-अलग तरह के मतलब कि लोग बातें सोचते हैं। तो ये हुआ किसके वजह से? तो कहीं ना कहीं ये सारा खेल किसका है? तो ये ग्रेविटेशनल फील्ड का है। किसका है? तो ग्रेविटेशनल फील्ड का। क्यों? क्योंकि इसी ग्रेविटेशनल फील्ड के वजह से वो जो अर्थ जो है वो इस तरह से उसने अर्थ जो है इसी ग्रेविटेशनल फील्ड के वजह से अर्थ जो है क्या किया, तो उस उल्का पिंड को अपनी ओर आकर्षित किया, उस एस्टेरॉयड को अपनी ओर अट्रैक्ट किया। तो आज हम इसी ग्रेविटेशनल फील्ड के बारे में बात करने वाले हैं कि आखिर अर्थ उसे क्यों अट्रैक्ट किया, कैसे अट्रैक्ट किया, है ना। तो बच्चों ग्रेविटेशनल फील्ड क्या है? तो अगर कोई बड़ा सा मास हो, जैसे अर्थ क्या है, अर्थ एक बहुत बड़ा अर्थ है, है ना, बहुत बड़ा एक स्फेरिकल, स्फेरिकल एक मास है, स्फेरिकल मास है, किस है तो स्फेरिकल मास। और मास नहीं, एक मतलब कि सिस्टम ऑफ मास है, और कहा जाए अगर तो अर्थ क्या है, तो अर्थ एक बहुत बड़ा स्फेरिकल system of mass है, और वो system of mass में अगर कोई छोटा मोटा, एकदम छोटा एस्टेरॉयड, छोटा एस्टेरॉयड, छोटा मोटा, जैसे हम लोग क्या है, हम लोग अर्थ के इस पर पॉइंट मास है, तो एक अगर कोई मास आ जाता है तो उसके ऊपर अर्थ क्या करती है कि एक फोर्स लगा, जिसको हम कहते हैं क्या, gravitational force, gravitational force. और उस gravitational force की भी एक रेंज होती है कि किसी रेंज तक ही सीमित है, उसी रेंज तक की, आ, आ, मतलब कि वो gravitational force लग सकता है अर्थ के द्वारा। अगर अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से अगर के बाहर में अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो उसे अर्थ अपनी ओर अट्रैक्ट नहीं कर सकता। अगर वो कर सकता, यानी कि अगर ऐसा होता तो, तो, तो फिर जितने भी हेवनली बॉडीज है हमारे यूनिवर्स में या फिर बहुत सारे एस्टेरॉयड है, उन सबको एस्ट्रो, उन सभी एस्टेरॉयड को अर्थ अपनी ओर अट्रैक्ट कर ली होती, लेकिन ऐसा नहीं होता है। क्यों? क्योंकि बाकी जितने भी एस्टेरॉयड हैं वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर है और अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर है, और इसीलिए अर्थ उसके ऊपर gravitational force नहीं लगा पाती। बात समझ में आया कि ग्रेविटेशनल फील्ड क्या है? तो क्या हम ऐसा कह सकते हैं कि ग्रेविटेशनल फील्ड क्या है? तो क्या हम ऐसा कह सकते हैं ग्रेविटेशनल फील्ड को कि space around, around a mass, space around a mass और system of mass, और system of mass in which, in which a space around a mass or system of mass in which a test mass experience, experience, experience gravitational force, gravitational force is called gravitational, gravitational field. A space around a mass or system of mass in which test mass experience gravitational force is called gravitational field. यानी कि एक बहुत बड़ा मास हो या फिर एक मास का बना हुआ बहुत सारे छोटे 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 बहुत सारे छोटे छोटे मास से बना हुआ एक मास का सिस्टम हो, और अगर उस मास के सिस्टम में या फिर उस बड़े मास के आसपास में अगर आप छोटा सा पॉइंट मास रख के अगर आप टेस्ट करते हैं और अगर उस पॉइंट मास के ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स लगती है, यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल लगती है, तो यानी कि कहीं ना कहीं उस बड़े मास का वो क्षेत्र है, वो बड़े मास का ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर में वो टेस्ट मास, टेस्ट मास जो है वो रखा हुआ है। यानी कि जो टेस्ट पॉइंट मास जो है वो कहीं ना कहीं उस बड़े जो system of mass जो है उसके ग्रेविटेशनल फील्ड के रेंज में है। अब यहाँ पे बात है कि सर अभी आप कह रहे थे ग्रेविटेशनल फील्ड, अब कह रहे ग्रेविटेशनल फील्ड रेंज, तो ये क्या है? तो जी हाँ, ग्रेविटेशनल फील्ड जो है उसकी भी एक रेंज होती है। मैंने क्या कहा कि अर्थ हर किसी ऑब्जेक्ट को, जितने भी यूनिवर्स में है, हर किसी उल्कापिंड को, हर किसी एस्टेरॉयड को अपनी ओर आकर्षित नहीं कर सकती, अपनी ओर अट्रैक्ट नहीं कर सकती। जो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड के रेंज में आएगा उसी को सिर्फ अट्रैक्ट करती है। आप यूँ समझें कि मान लीजिए कि ये कोई बड़ा सा एक मास है, यानी कि system of mass है, मान लो कि अर्थ है, ये क्या है? अर्थ है। यहां से यहां तक अर्थ की रेडियस आर, अर्थ की मास कैपिटल एम ई यानी कि मास ऑफ अर्थ, और आर ई यानी कि रेडियस ऑफ अर्थ। मान लें कि यहां से कोई एक छोटा सा एक एस्टेरॉयड, यहां से इसका जो मास है वो स्मॉल एम है, यहां से क्रॉस कर रहा है। अब हुआ क्या कि अर्थ इस स्मॉल एम को जैसे ही यहां से क्रॉस कर रहा था, अर्थ इसके ऊपर एक फोर्स लगा के, जो कि एफ जी यानी कि force of gravitation, gravitational force लगा, इसे अपनी ओर आकर्षित करने लगा। अब जैसे ही इसे अपनी ओर आकर्षित करने लगा, मेरे को समझ में आ रहा है कि क्या, कि अगर ये मास स्मॉल एम अगर अर्थ की तरफ अट्रैक्ट हो रही है तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। लेकिन देखा गया कि कुछ और भी एस्टेरॉयड है जो कि अर्थ से, मान लो कि यहाँ पर एक पॉइंट मास रखा हुआ है, यहाँ पर एक पॉइंट मास है जिसका है, अगर ये एम वन है तो इसको हम एम टू कर लेते हैं, यहाँ पर इसके ऊपर अर्थ फोर्स नहीं लगा रहा। तब समझ में आया कि आखिर भाई ये क्या बात है कि अर्थ से आर डिस्टेंस पर, यहाँ पे हम मान लेते हैं कि ये हो गया आर वन और यहाँ से हम मान लेते हैं कि ये है यहाँ पर आर टू, तो जो आर टू डिस्टेंस पे जो मास रखा हुआ है अर्थ उसको अट्रैक्ट नहीं कर पा रहा, लेकिन जो एम वन जो मास है जो आर वन डिस्टेंस पर उसको अट्रैक्ट कर रहा है, ऐसा क्यों? तो इस तरह से देखा गया कि अच्छा इसके पीछे कहीं ना कहीं कुछ कारण है कि अर्थ के जो रेंज में जो आ रहा है, इसके ग्रेविटेशनल फील्ड के रेंज में जो आ रहा है, जो मास आ रही है, पॉइंट मास या टेस्ट मास जो भी हम कह दें, जो इसके रेंज में आ रही है सिर्फ उसी को अट्रैक्ट कर रही है, यानी कि ईच एंड एवरी मास को अट्रैक्ट नहीं कर रही। और इसीलिए हम एक वर्ड यूज करते हैं क्या, कि ग्रेविटेशनल फील्ड रेंज या फिर इंटेंसिटी। इंटेंसिटी, तो ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी। बात समझ में आई? ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी समझ में आई सबको? ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी समझ में आई? और इस ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी को बच्चों हम ई से रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? तो ई से। तो इसीलिए इसको लिखेंगे कि it is represented by capital E. इसको कैपिटल ई के द्वारा रिप्रेजेंट यानी कि दर्शाया जाता है। और ये जो gravitational field intensity है वो क्या होता है, तो gravitational field intensity जो है वो होता है क्या, इसको मैं थोड़ा सा एरेज करता हूं। और gravitational field intensity equal to हम क्या लिखेंगे, तो इसके लिए लिखेंगे कि E equal to F upon a small m, F upon a small m। Small m क्या है, तो जो टेस्ट मास जो भी मैंने छोटा सा स्टेरॉयड जो बनाकर दिखाया था वो स्मॉल एम यानी कि टेस्ट मास। अच्छा, जब मैंने बताया कि यहाँ पर मान लीजिए कि यहाँ पर एक स्मॉल मास है जिसका, जिसका मास कितना है एम वन, अगर इसके बीच में gravitational force लगेगी तो कितना हो जाएगा gravitational force यहाँ पर कितना हो जाएगा एफ जी, तो हो जाएगा जी एम ई यानी कि या फिर capital M upon G M one M two होता है। क्या होता है gravitational force की, G M one M two upon R square होता है। तो जी एम ई और स्मॉल एम अपॉन यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस कितना है, मान लेते हैं कि आर है, तो हो जाएगा आर स्क्वायर। तो यहाँ पर अगर हम फोर्स की जगह हम लिख दें कि G capital M small M upon R square, और यहाँ पे क्या है स्मॉल एम, तो नीचे में भी क्या हो जाएगा स्मॉल स्मॉल एम से स्मॉल एम क्या हो गया कैंसिल, तो फाइनली क्या बच गया G capital M upon R square. और यही बन गई gravitational field intensity की formula G capital M upon R square. और इसी फॉर्मूला को हम यूज करते चलेंगे, जहां कहीं भी हमें gravitational field intensity calculate करना होगा वहां हर जगह हम इसी को यूज करेंगे। लेकिन, लेकिन अब लेकिन लग गया तो कहीं ना कहीं एक कुछ ना कुछ तो एक गुण रहस्य जरूर होगा, बिल्कुल है। क्या कि अगर हम इसे, इस फॉर्मूले को अगर हम यूज करते हैं तो this formula is only required for point mass. इसको आप हमेशा नोट करके लीजिए कि this it for, uh, it is only used for point mass. ये सिर्फ और सिर्फ पॉइंट मास के लिए इस फॉर्मूले की यूज करेंगे। तो बात यह आता है कि सर अगर कोई बड़ा, अगर कोई रिंग हो, कोई स्फीयर हो, हाफ रिंग हो, क्वार्टर रिंग हो, है ना, तो उसके लिए क्या करेंगे? तो अरे भैया कुछ नहीं करना है, ज़्यादा हेडेक लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है कि इसी पॉइंट मास को यूज करना है gravitational field intensity निकालने के लिए, इसी पॉइंट मास वाले फॉर्मूले को यूज करके। और क्या करेंगे तो इंटीग्रेट कर देंगे, तो बड़ा बड़ा के लिए निकल जाएगा, डिफ्रेंशिएट करने पे छोटा के लिए निकलता है। तो बड़े बड़े बहुत सारे डिस्ट्रीब्यूटेड मास हों तो डिस्ट्रीब्यूटेड मास के लिए क्या करेंगे तो हम इसी पॉइंट मास वाले फॉर्मूला को G M upon R square को लगा के इसको इंटीग्रेट करेंगे और हमें वहां से gravitational field intensity मिल जाएगी अलग अलग ऑब्जेक्ट्स के लिए। क्लियर?
अच्छा, अभी बात आती है कि सर gravitational field intensity कौन सी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है, कौन सी क्वांटिटी है? तो भैया gravitational force कौन सी क्वांटिटी थी? तो वेक्टर क्वांटिटी थी। तो उसी तरह से gravitational field intensity क्या है? तो ये भी जो है वो क्या है? तो ये भी वेक्टर क्वांटिटी है। तो क्वांटिटी है तो यहाँ पे क्या लिखेंगे कि E is vector, vector quantity. E is क्या हो जाएगा? वेक्टर क्वांटिटी। क्या हो जाएगा ये? वेक्टर क्वांटिटी है। क्लियर? इसके साथ साथ इसकी डायरेक्शन के इधर को होगी तो direction towards the, towards the bigger mass, यानी कि जो बड़ा वाला जो मास है, जो बड़ा वाला जो मास है कैपिटल एम वाला, उसी मास के तरफ हमेशा इसकी डायरेक्शन होगी। जिस तरह से फोर्स ऑफ ग्रेविटी में, अ, फोर्स ऑफ ग्रेविटी में एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की direction towards the centre of earth होती थी, उसी तरह से इस gravitational field intensity की डायरेक्शन भी towards the centre of earth या फिर टुवर्ड्स द bigger mass होगी। यानी कि जो बड़ा वाला जो हेवनली बॉडीज है, बड़ा वाला जो मास है, बड़ा वाला जो system of mass है, उसी के टुवर्ड्स सेंट, उसी के टुवर्ड्स जो है वो क्या होगा, इसका डायरेक्शन होगा। तो यहाँ पे ये भी लिख दें कि E is vector quantity and its direction is towards, towards bigger, bigger mass, mass और system of mass. Clear बच्चों, यहां तक क्लियर? तो बस यही बहुत सिंपल था, यही है gravitational field intensity. अब क्या है कि हम लोग अलग-अलग ऑब्जेक्ट का gravitational field intensity फाइंड करेंगे। स्फीयर का सॉलिड स्फीयर की वजह से फाइंड करेंगे, हॉलो स्फीयर की वजह से फाइंड करेंगे, फुल रिंग के वजह से फाइंड करेंगे, हाफ रिंग के वजह से फाइंड करेंगे, क्वार्टर रिंग के वजह से फाइंड करेंगे और एक आर्क की वजह से भी फाइंड करेंगे, है ना। तो अलग-अलग बॉडी के वजह से हम अलग-अलग gravitational field intensity कैलकुलेट करेंगे। दूसरी चीज, अब यहां पर जो मैंने E equal to G M upon R square जो लिखा है कि E equal to G M upon R square, अब आपको बुक में क्या होगा कि आपको बुक में इसके आगे माइनस लगा हुआ दिखेगा, माइनस।
तो अभी बात आती है कि आखिर इस माइनस का मतलब क्या है। तो भाई यहाँ पर ये जो minus G M upon R square है, इसका मतलब क्या हुआ कि आर जो है, आर क्या है, तो आर है डिस्टेंस, और डिस्टेंस हम कहाँ से मेजर करते हैं, तो सेंटर से। तो भैया मैंने इस सेंटर से यहाँ, यहाँ तक की जो डिस्टेंस जो मेजर किया वो डिस्टेंस क्या था, तो वो डिस्टेंस मैंने स्मॉल आर मेजर किया है। तो जो मैंने जब सेंटर से जो मैंने डिस्टेंस मेजर किया स्मॉल आर, तो यहाँ से यहाँ गया तो पॉजिटिव डायरेक्शन, लेकिन इसकी Gravitational field intensity की डायरेक्शन किधर है, तो टुवर्ड्स द bigger mass, यानी कि इस तरफ। तो अगर मैंने इस तरफ पॉजिटिव, इसका अपोजिट डायरेक्शन क्या हो जाएगा, निगेटिव। अच्छा, अब समझ में आया कि अच्छा ये जो माइनस जो है वो बता रहा है कि जो G M upon R square जो लग रहा है वो किधर को लग रहा है, तो ये बिगर मास के तरफ लग रहा है। किधर लग रहा है, बिगर मास या फिर बिगर system of mass के तरफ लग रहा है। यानी कि डायरेक्शन को बतलाने के लिए मैंने इसके आगे क्या किया, माइनस लगा दिया। क्या, तो फाइनली हमें फॉर्मूला क्या बन गई कि equal to minus G M up minus G M upon R square. Clear बच्चों? तो जल्दी से अब आप, आप, अब आप इसका स्क्रीनशॉट लें, इसके बाद फिर हम स्टार्ट करते हैं अलग-अलग ऑब्जेक्ट के लिए अलग-अलग तरीके से Gravitational field intensity हम कैसे फाइंड करते हैं। चलिए देखिए बेटा, इसको इरेज करें। चलिए मैं इसे इरेज करता हूं। रम तररम तरमस्ते मस्ते तररम तररम तरमस्ते मस्ते तररम तररम दम हम दम बिन तेरे क्या जीना, है ना। बड़ा अच्छा गाना यार, मजा आता है इस गाने को गाने में, बड़ा अच्छा गाना लगता है ना। रह के बीच बीच में इंटरटेनमेंट जरूरी है। इंटरटेनमेंट आपने देखा है मूवी इंटरटेनमेंट, जिस जिसने आप जो भी अभी वीडियोस देख रहे हैं, आप लोगों में से जिस जिसने इंटरटेनमेंट मूवी देखा है, प्लीज हमें कमेंट करके बताएं। दूसरा कि हमारा लुक कैसा लग रहा है, है ना, अपन का लुक कैसा लग रहा है मेरे को कमेंट करके बताने का है ना, कमेंट में। चलो नेक्स्ट, बहुत सारे बच्चे देख रहे हैं भाई कटप्पा पढ़ा रहा है, नहीं अपन कटप्पा नहीं है भाई, अपन का नाम है राकेश कुमार बाल मुकुंद, ठीक है, अपन कटप्पा नहीं है। चलो देखो, अब जो है Gravitational field intensity हम अलग-अलग तरीके से निकालेंगे, हॉलो स्फीयर के लिए, सॉलिड स्फीयर के लिए एंड रिंग के लिए, है ना। तो सबसे पहले हम लिखते हैं यहाँ पे हेडिंग कि gravitational field intensity due to hollow spherical, spherical shell. Gravitational field intensity due to hollow spherical shell. Hollow spherical shell कैसा होता है देखो मैं दिखाता हूं। मान लो कि ये अपन का टकला है, अपन का खोपड़ी है, ठीक है, ये अपन का खोपड़ी ऊपर से है ना, इस खोपड़ी में से ब्रेन को बाहर निकाल दो, है ना, ब्रेन को इसके अंदर जो देखो थोड़ा सा बायोलॉजी में डिस्कस करते हैं, देखो ये जो अपन का खोपड़ी है, इस खोपड़ी को बोलते हैं क्रेनियम, ठीक है। तो इस क्रेनियम को छोड़ दो, इसके अंदर है हमारा ब्रेन, है ना। ब्रेन हमारा दो पार्ट में, पेराइट ये हो गया हमारा फ्रंटल लोब, ये हो गया पेराइटल लोब, ये हो गया हमारा हिंड ब्रेन, ये सब है ना। तो इसमें से आप ब्रेन को बाहर निकाल लो। अब ब्रेन को बाहर निकाल लोगे तो ऊपर से सिर्फ और सिर्फ खोपड़ी रह जाएगा, अपन का टकला का खोपड़ी रह जाएगा। अब इस टकला की खोपड़ी में से जब इसके अंदर से ब्रेन निकलते तो अंदर से क्या हो गया, खोखला हो गया। लेकिन भाई अगर मैं अपने ब्रेन में से, अपने, अपने इस खोपड़ी में से अगर मैं ब्रेन को बाहर निकालूं, ऊपर सिर्फ खोपड़ी बचे तो अंदर से तो खोखला रहेगा, है ना। लेकिन अगला पर्सन को थोड़ा पता कि अंदर से खोखला है, चलो नहीं पता तो कोई बात नहीं, बताने की भी जरूरत नहीं है। तो कहने का मतलब कि होलो स्फीयर भी कुछ ऐसा होता है कि ऊपर से तो वो लेयर पे से घिरा हुआ है, लेकिन अंदर उसकी मास नहीं है, उसके सेंटर में, उसके अंदर में कोई मास नहीं है। जो भी उसके मास जो है कहाँ डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो उसके सरफेस पे, हमारे खोपड़ी की तरह उसका मास जो है, जिस तरह से हमारी ब्रेन में से, हमारे टकले में से अगर खो-, आ, क्या करें कि ब्रेन को बाहर निकाले तो हमारा सिर्फ खोपड़ी का ही मास बचेगा। तो उसी तरह से स्फेरिकल जो सेल होता है, क्या है कि hollow spherical shell, तो उस hollow spherical shell भी मान लेते हैं कि कुछ इस तरह से एक hollow spherical shell है, और इस hollow spherical shell का जो मास जो है वो मास कहाँ डिस्ट्रीब्यूटेड होंगे, तो इसके सरफेस पर मास डिस्ट्रीब्यूटेड होंगे। तो यहाँ पर क्या है कि एक hollow spherical shell है जिसकी मास क्या है, तो कैपिटल एम, और इसकी रेडियस कितना मान लेते हैं, कैपिटल आर। तो मान लिए कि यहां से इसके ओरिजिन यानी कि सेंटर से, सी फोर सेंटर से ये हो गया कैपिटल आर यानी कि रेडियस। चलो अब इस hollow spherical shell में हम तीन तरीके से gravitational field intensity निकालेंगे। पहला, अगर कोई ऑब्जेक्ट इस ग-, इस hollow spherical shell के आउटसाइड में यहां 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 कहीं भी अगर रखा हुआ है तो gravitational field intensity क्या होगा। दूसरा कि अगर कोई पॉइंट मास या फिर पॉइंट टेस्ट मास अगर इस, अ, hollow spherical shell के सरफेस पे रखा हुआ है तो gravitational field intensity क्या होगी। या फिर अगर कोई पॉइंट टेस्ट मास इस स्फेरिकल शेल के इनसाइड में, अंदर में कहीं यहां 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 कहीं भी अगर रखा हुआ है तो gravitational field intensity क्या होगी। ठीक है, तो हम अलग-अलग तरीके से हम gravitational field intensity calculate करना शुरू करेंगे। ठीक है, तो चलिए तो यहाँ पे हम लिखेंगे gravitational field intensity outside the shell. तो gravitational, gravitational field intensity, intensity outside the shell, यानी कि gravitational field intensity outside, इस सेल के आउटसाइड में क्या होगा। तो हम क्या करते हैं कि हमने अभी बताया कि अगर आपको gravitational field intensity अगर मेजर करना तो क्या करें कि आप छोटा सा एक मास ले, उस पॉइंट मास, और उस मास को आसपास में रख के देखें। अगर उस मास के ऊपर एक बड़ा वाला मास अगर gravitational force लगा रहा है तो कहीं ना कहीं वो उसके gravitational field intensity के रेंज में आ रही है। तो मैंने क्या किया कि इसके सेंटर से यहाँ पे, यहाँ पे हम रख ले, यहाँ पे रख लेते हैं, ज़्यादा अच्छा रहेगा तो ताकि हमें लिखने का। यहाँ पर पॉइंट पी पर, पॉइंट पी पर मैंने एक स्मॉल पॉइंट मास, जिसकी मास कितनी है, स्मॉल एम है, मैंने यहाँ पर रख दिया। तो भैया मैंने देखा क्या कि इसके ऊपर जो बड़ा वाला जो मास है, जिसका मास कितना है, जिसका मास है कैपिटल ए में, जो बड़ा वाला जो मास है इसके ऊपर एक फोर्स लगा रही है इस तरफ, इस तरफ फोर्स लगा रही है कौन सा, तो gravitational force, जिस जो कि कितना है एफ जी, जिसकी वैल्यू कितनी होगी, तो G capital M small M upon R square. R square क्या, तो सेंटर से यहाँ स्मॉल एम तक की दूरी कितनी होगा, कितनी है, तो मान लेते, मान लेते हैं कि कितनी डिस्टेंस है, तो आर है। तो यहाँ से मैंने आर डिस्टेंस यानी कि पॉइंट पी पर एक स्मॉल मास एम रखा, तो हमें मालूम पड़ा कि ये जो स्मॉल, स्मॉल मास एम जो है, पॉइंट मास, टेस्ट मास जो भी कहें आप, ये कहीं ना कहीं अट्रैक्ट हो रही है इस बड़े वाले मास की तरफ। और तब अच्छा एक चीज और कि हमने पहले से पढ़ रखा है कि भैया इक्वल टू क्या होता है, तो इक्वल टू होता है G capital M upon R square. और यहाँ पर हमें फाइनली इसके लिए कैलकुलेट करना है तो क्या होगा कि जो यहाँ पर फोर्स लग रही है इस मास को, इस फोर्स को अगर हम उस पॉइंट मास से डिवाइड कर दें, क्या से, उस पॉइंट मास, जिस पॉइंट मास पर gravitational field intensity एक्ट हो रही है, तो हमें क्या मिल जाएगा, gravitational field intensity outside the hollow spherical shell मिल जाएगी। यानी कि इसके ऊपर फोर्स कितना लग रहा है, क्योंकि E इक्वल टू क्या होता है, तो F अपॉन M होता है, और F कितना है, तो G capital M small m upon R square, और नीचे में क्या हो जाएगा स्मॉल एम, क्योंकि अभी मैंने बताया था कि ये तो equal to G M upon R square है ही, लेकिन मैंने E इक्वल टू ये भी तो बताया था कि भैया E equal to F upon M भी तो होता है, अभी मैंने बतलाया था ना, तो मैंने उसी चीज को अप्लाई किया, यहाँ से m से m मर गया तो फाइनली क्या बच गया, G M upon R square. और यही हमारा फाइनली बन गया फॉर्मूला कि अगर आउटसाइड द अगर निकालना हो तो आपको simply G M upon R square कर देना है, आपको gravitational field intensity outside the hollow spherical shell मिल जाएगी। समझ में आया कि gravitational field intensity outside the spherical shell कितना होता है, तो सिर्फ G M upon R square. अच्छा यहाँ पे देखो कि क्या gravitational field intensity इस पॉइंट मास के पॉइंट मास पर डिपेंड कर रही है? नहीं डिपेंड कर रही है। तो क्या हम लिख सकते हैं कि E does not depend upon, E does not depend upon क्या, test mass, test point mass. E जो है वो किसके ऊपर, तो पॉइंट टेस्ट मास जो है, टेस्ट पॉइंट मास जो है या फिर पॉइंट टेस्ट मास है, इसके ऊपर डिपेंड बिल्कुल नहीं करता। वो सिर्फ और सिर्फ किसके ऊपर डिपेंड करे, तो जो बड़ा वाला जो बिगर जो मास है, बड़ा वाला जो मास है, सिर्फ इसी के ऊपर डिपेंड कर रहा है। क्या ये डिस्टेंस पर डिपेंड कर रहा है? तो जी हाँ, देखिए यहां से अगर देखेंगे, यहां पर देखें तो आपको E is inversely proportional to R square दिख रहा है। E is inversely proportional to R square, यानी कि आप R को जितना बढ़ाएंगे E कितना होगा, उतना ही कम होगा। यानी कि R जितना इंक्रीज करेगी E उतना ही क्या होगी, डिक्रीज करेगी। यानी कि डिस्टेंस जितनी बढ़ेगी, यानी कि spherical shell के जितनी आप दूर जाओगे, gravitational field intensity क्या होगी, कम होगी। Gravitational field intensity क्या होगी, कम होगी। बात सही है भाई, क्योंकि अगर, अगर हम थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा के लिए सोचो कि अगर ये सॉलिड स्फीयर है, सॉलिड यानी कि आ, ठोस स्फीयर है, ठोस गोला है, सॉलिड स्फीयर है हमारे अर्थ की तरह। तो भैया अगर अर्थ भी अगर होती तो अर्थ से अगर हम दूर जाते हैं, अगर हम अर्थ से दूर जाते हैं यानी कि आर क्या होती है, इंक्रीज होती है, और अर्थ से दूर बहुत सारे, काफी दूरी पर बहुत सारे एस्टेरॉयड स्थित हैं, एस्टेरॉयड मूव कर रहे हैं, और वो एस्टेरॉयड अर्थ से नहीं टकराते, अर्थ के gravitational field में नहीं आते। मतलब कि जैसे जैसे वो एस्टेरॉयड अर्थ से दूर जा रहा है तो उस एस्टेरॉयड पर gravitational field intensity क्या हो रही है, कम एक्ट हो रही है, और यही कारण है कि एस्टेरॉयड जो है वो अर्थ से नहीं टकरा पाता। समझ में आ गया?
Gravitational field intensity क्या है? तो gravitational field intensity outside the hollow spherical shell कितनी होती है? तो G M upon R square. इसको रट्टा मार के अपने दिमाग में भैया बैठा लो। और E does not depend depend upon test point mass, ये जो टेस्ट पॉइंट मास है इसके ऊपर E बिल्कुल डिपेंड नहीं करता। दूसरी चीज कि E जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है आर स्क्वायर का, यानी कि डिस्टेंस का। आर स्क्वायर जितना, यानी कि आर दूरी जितना बढ़ेगी E उतना ही क्या होगा, कम होगा। अगर आप दूरी को दुगना करो तो E क्या होगा, चार गुना कम हो जाएगी। कितनी कम हो जाएगी, चार गुना कम हो जाएगी। इसको अगर क्या करो, चार गुना कम करो, इस दूरी को अगर आप चार गुना बढ़ाओ तो, तो ई कितना कम हो जाएगा, चार चौका सोलह गुना कम हो जाएगा, यानी कि बिल्कुल इसका स्क्वायर टाइम कम हो जा रहा है। बात समझ में आया? चलिए, तो हमें आउटसाइड द spherical shell जो है gravitational field intensity तो मिल गई कि भैया G M upon R square होता है। मैं यहां पे इसको लिख लेता हूं कि आउटसाइड, आउटसाइड spherical shell के लिए हमें फॉर्मूला क्या मिल गया, तो आउटसाइड spherical shell के लिए हमें फॉर्मूला कि E equal to capital G M upon R square आपको मिल गया है। क्लियर। चलिए अब हम बात करते हैं किसकी, तो इनसाइड नहीं, इनसाइड से पहले जैसे हम पहले आउटसाइड में थे, अब धीरे धीरे इसके नजदीक आने लगे, धीरे धीरे पास आ रही हो, तो मैं जब मैं पास आ गया यहाँ पर, यानी कि अब कहाँ, तो इसके सरफेस पर, कहाँ, इसके सरफेस पर। अब हमें इसके सरफेस पर ई की वैल्यू फाइंड करनी है कि भैया इसके सरफेस पर ई की वैल्यू क्या होगी। तो इसके सरफेस पर ई की वैल्यू निकालने के लिए अब ये जो पॉइंट मास था यहां पे जो रखा हुआ था आर डिस्टेंस पर, इस पॉइंट मास को मैंने हटाकर यहां से कहां रख दिया, यहां पर। अब हमारा पॉइंट पी डैश यहां पे हम बना लेते हैं, पी डैश कहां पर बन गया, यहां पर, इसके सरफेस पर। तो सेंटर से इसके सरफेस की डिस्टेंस कितनी है, कैपिटल आर के बराबर है, यानी कि रेडियस के बराबर है ना। तो इसके ऊपर एक फोर्स मिलेगी ना इसके सेंटर के तरफ, जो कि क्या कहलाएगी, gravitational force एफ जी कहलाएगी। और इफ एफ जी की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो G capital M small M upon R square, और ए आर स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, तो कैपिटल आर, क्योंकि यहां पर स्मॉल आर किसके बराबर है, कैपिटल आर के बराबर है। और आउटसाइड में स्मॉल आर जो था वो क्या था, तो स्मॉल आर जो था वो कैपिटल आर से क्या था, बड़ा था, है ना। स्मॉल आर आउटसाइड के केस में स्मॉल आर कैपिटल आर से क्या था, बड़ा था।
तो यहाँ पे एक चीज और आप ऐसे, ऐसे, ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर स्मॉल आर कैपिटल आर से बड़ा हो तो यानी कि आपसे gravitational field intensity कहाँ पूछ रहा है, तो आउटसाइड में पूछ रहा है। और अगर small R capital R, R के बराबर हो तो यानी कि आपसे gravitational field intensity की वैल्यू कहां पर पूछ रही है, तो सरफेस पर पूछ रही है। अच्छा हाँ सर सही बोले, एक कॉन्सेप्ट भी बन सकता है, है ना। तो इस कॉन्सेप्ट को भी आप याद रखेंगे। तो यहां पर एफ जी कितना हो गया बच्चों, तो यहां पर हो गया G capital M small M upon R square, यहां पर फिर E equal to F upon M, और यहाँ पे एफ अपॉन एम, और यहाँ पर एफ अपॉन एम की जगह यहाँ पे आर स्क्वायर, और आर स्क्वायर की जगह हम यहाँ पे हम कितना लिख सकते हैं, तो कैपिटल आर का स्क्वायर लिख सकते हैं। फिर एम से एम कटेगा और एम से एम कटेगा, तो यहाँ पे हमें हमारा फाइनली क्या मिल जाएगा, यहाँ पर इसको तो छोड़ दो, इसको इधर ही छोड़, एक काम करते हैं हम इसको यहाँ पे अभी इसको एरेज कर देते हैं पूरी तरह से, है ना। आपने तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, नहीं तो फिर वीडियो को पॉज करके आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे। यहाँ पे फाइनली हमारा फॉर्मूला लिखा हुआ है आउटसाइड के लिए, यहाँ पर G M upon R square, यहाँ पे हमारा जो फॉर्मूला है फाइनली लिखा हुआ है, है ना। यहाँ पर तो यहाँ पे हमारा फॉर्मूला क्या, क्या बन गया सरफेस पर कि G M upon capital R square. तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि सरफेस के लिए जो हमारा फॉर्मूला बना है कि E equal to G capital M upon capital R का स्क्वायर, और इस केस में स्मॉल आर किसके बराबर है, तो कैपिटल आर के बराबर है। इस केस में स्मॉल आर कैपिटल आर के बराबर है। तो यानी कि अगर स्मॉल आर कैपिटल आर के बराबर हो तो यानी कि gravitational field intensity आपसे कहां पर पूछ रहा है, तो यानी कि आपसे वो सरफेस पर gravitational field intensity के बारे में पूछ रहा है कि भैया अगर hollow spherical shell है इसके सरफेस पर gravitational field intensity कितनी है। क्लियर? अच्छा, अब बात करते हैं कि अगर हम इस gravitational field intensity इसके सेंटर पे चले जाए तो क्या होगा, है ना। अगर हम पॉइंट मास पहले हम बाहर रखे थे, फिर सरफेस पर आए, और अगर इस सरफेस से अगर हम अब इसके सेंटर पे चले जाएं तो क्या होगा। तो आइए देखते हैं कि तो क्या होगा कि अगर हम इसके सेंटर पे चले जाएं तो, है ना। तो इसी तरह आप हमारे साथ वीडियो में बने रहिए। तो अब हम यहाँ पर, सॉरी गाइस थोड़ा सा बीच में डिस्टर्बेंस आ गया था, थोड़ा सा मैं लाइट सही करने रहा था क्योंकि लाइट के ब-, की कहीं ना कहीं थोड़ा सा दिक्कत हो रही थी, तो मैं लाइट सही कर रहा था। चलिए देखिए, तो gravitational field intensity अब क्या है कि मैंने आउटसाइड भी कैलकुलेट कर लिया, सरफेस पर भी कैलकुलेट, अब हमें सेंटर पे थोड़ी सी बात करते हैं, इसके बाद फिर हम आएंगे इनसाइड क्या होगी, है ना। सेंटर पे पहले बात करते हैं, इसके बाद फिर इनसाइड बात करेंगे। सेंटर पे देखें, मान लेते हैं यहाँ पे मैं एक spherical shell बनाता हूँ, मान लीजिए कि hollow spherical shell है, है ना। मान लीजिए कि यहाँ पर ये क्या है, इस hollow spherical shell है, Hollow spherical shell, इसके मास जो है वो कहाँ, तो सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, है ना। इसके सरफेस पर मास क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब जब इसके सरफेस पर मास डिस्ट्रीब्यूटेड है तो हमें कहाँ पे कैलकुलेट करना है, हमें पॉइंट पी कहाँ पर टेस्ट मास रखना है, तो बिल्कुल इसके सेंटर पे, यहाँ पर, इसके सेंटर पर। भैया अगर इसके सेंटर पे हम पॉइंट मास पी को, यहाँ पॉइंट मास जिसके मास एम है, पॉइंट और पॉइंट है क्या पी, यहाँ पर अगर हम मास रखते हैं तो होता है क्या कि ये जितनी भी ये मास है, जैसे हमारे खोपड़ी की तरह यहाँ पर ये सारी मास इसके सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो कहीं ना कहीं क्या होगा कि इसमें हमें क्या करना पड़ेगा कि हम यहाँ पे एक छोटा सा मास काटेंगे यहाँ पे, जिसकी जो कि हो जाएगी डीएम, और वो क्या करेगी, इस डीएम मास की वजह से इस स्मॉल एम पर एक फोर्स लगेगा इस तरफ, जो कि हो जाएगा G G G D M small M upon R square, कुछ इस तरह से। ठीक उसी तरह से अगर हम यहाँ पे डीएम काटेंगे तो इस तरफ भी फोर्स लगेगी, यहाँ पे काटेंगे तो इस तरफ से भी फोर्स लगेगी, यहाँ पे काटेंगे तो इस तरफ, यहाँ भी काटेंगे तो इस तरफ, इधर नीचे की तरफ तो इधर भी लगेगा, इधर भी लगेगा, इधर भी लगेगा, इधर भी लगेगा। यानी कि जितने भी हम इसमें डीएम काटेंगे वो सारा का सारा डीएम, प्रत्येक डीएम जितना भी इसके सरफेस पे हम डीएम मास काटेंगे वो सब का सब डीएम मास क्या करेगा कि इसके ऊपर जो है वो ग्रेविटेशनल फील्ड लगाएगा। और बिल्कुल देखो अगर ये इस तरफ लग रहा है तो इसके अपोजिट वाला डीएम भी इसके ऊपर अपोजिट डायरेक्शन में लगा देगा। अगर ये वाला डीएम इसकी तरफ इस तरफ अगर लगा रहा है इस तरफ, तो इसका अपोजिट वाला डीएम इस तरफ लगा देगा, है ना। ये अपो-, ये अगर डीएम इस तरफ इसके ऊपर ग्रेविटेशनल फील्ड लगा रहा है तो इसका अपोजिट वाला डीएम इस तरफ लगा देगा। और each and every DM mass क्या कर देगा, ग्रेविटेशनल फील्ड को कैंसिल आउट करके और finally gravitational field intensity at the centre of spherical, hollow spherical shell क्या कर देता है, तो जीरो कर देता है। तो इसीलिए इसके सेंटर पर, सेंटर पर ई की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो वो हो जाएगी भैया जीरो। ई की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो जीरो हो जाएगी। ई की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो, है ना। अब हम बात करते हैं इसके इनसाइड में, इनसाइड, इसके इनसाइड यानी कि इसके अंदर में। अब जो है आप यूँ समझे कि एक ये जो होलो स्फेरिकल सेल है, इस होलो स्फेरिकल सेल की अगर हम अब, अब इसके अंदर में चले जाएं तो इसके अंदर में ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी क्या होगी, तो gravitational field intensity inside the spherical shell. पहले मैंने कहाँ देखा, आउटसाइड में, फिर देखा सरफेस पर, फिर देखा सेंटर पे, अब कहाँ देखना है हमें, तो इनसाइड देखना है। तो gravitational field intensity inside the hollow spherical shell, तो इनसाइड यानी कि अगर मान लीजिए कि यही spherical shell यहाँ से मान यहाँ से यहाँ तक की क्या है, इसकी रेडियस यानी कि आर। अब हम यहाँ पर इस पॉइंट पी पर हम चले आते हैं, कहीं पे आप ले लो, यहीं पे पॉइंट पी ले लो, यहाँ पे पॉइंट पी है, यहाँ पे एक छोटा सा मैंने टेस्ट मास रख दिया जो कि कितना है, स्मॉल एम है, यहाँ से आर डिस्टेंस पर। और अब हमें इस पॉइंट पी पर हमें gravitational field intensity निकालनी है इस पॉइंट पी पर। तो इस पॉइंट पी पर gravitational field intensity निकालने के लिए हम क्या करेंगे, देखो, अच्छा इतना तो पहले सुन लो, इतना जान लो कि gravitational field intensity for hollow spherical shell inside में जो है वो भी क्या होगा, जीरो होगा। ये भी ध्यान रखना कि इनसाइड में क्या होगा, जीरो। देखो सेंटर पर भी जीरो होता है और इनसाइड में भी जीरो होता है। दूसरी चीज कि आपको कहीं भी सिमेट्रिकली मास डिस्ट्रीब्यूटेड बॉडी हो, अगर कोई रिंग हो, रिंग में भी सिमेट्रिकली मास डिस्ट्रीब्यूटेड होगा। जैसे देखो हर जगह डीएम काटेंगे तो हर जगह gravitational field intensity लगेगा, सेंटर पे कैलकुलेट करेंगे तो, तो सेंटर भी किसी भी सिमेट्रिकली मास डिस्ट्रीब्यूटेड बॉडी का सेंटर पे gravitational field intensity हमेशा जीरो होता है। इस बात को, इस बात को आप पॉइंट बना के हमेशा के लिए अपने माइंड में डाल ले क्या कि किसी भी सिमेट्रिकली मास डिस्ट्रीब्यूटेड बॉडी के लिए सेंटर पर gravitational field intensity हमेशा जीरो होगी, हमेशा शून्य होगी। ठीक है, अब बात करते हैं इनसाइड की। तो अगर हम इस मास, इस पॉइंट पी पर अगर हम gravitational field intensity calculate करें, यानी कि यहाँ पर इस, अगर मान लीजिए hollow spherical shell है और इस पॉइंट पी पर, तो क्या होगा कि अगर हम यहाँ पर, इसको मैं और थोड़ा सा बड़ा करता हूँ इस फिगर को, ये देखिए hollow spherical shell बन गया, यहाँ ये है, यहाँ से ये होगी इसकी रेडियस आर और ये होगी इसकी, यहाँ पर मैंने हमें कैलकुलेट करना है पॉइंट मास पी है, जहाँ पर जिसके मास क्या है स्मॉल एम, यह है पॉइंट पी इनसाइड। अब हम इसके कहाँ आ गए हैं, अंदर आ गए हैं। तो क्या होगा यहाँ पर कि जब हम यहाँ पे कैलकुलेट करें तो क्या होगा कि हम यहाँ पर अगर देखें तो एक काम करते हैं, हम यहाँ पर एक छोटा सा मास काटेंगे जिसकी मास होगी डी एम। ये मास क्या करेगी, इसके ऊपर gravitational field intensity क्या करेगी कि अपनी तरफ लगाएगी, है ना। यहाँ पर भी एक मास काटेंगे डी एम, है ना। इस तरह से हम अगर हर जगह मास काटेंगे तो जितना भी अगर इसके इस लेवल का हम देखें, यहाँ से एक लाइन ड्रा करके देखें तो इस तरफ हमें कम मास मिलेगा और इस तरफ हमें ज़्यादा मास मिलेगा, है ना। इस तरफ हमें क्या मिल जाएगा, इस लाइन के ऊपर हमें ज़्यादा मास मिल रहा है और इस लाइन से नीचे हमें कम मास मिल रहा है, है ना। ले तो क्या हम अगर यहाँ, अच्छा, और ई की वैल्यू क्या होती है, ई इक्वल होता है G capital M upon R square. तो इस तरफ अगर हम हर जगह डीएम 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 अगर हम अगर प्रत्येक पॉइंट पर अगर हम इस तरफ डीएम काटें तो यहाँ पर इस सारे डीएम मिलके कुछ ना कुछ एक एम बनाएगा, एक मास बनाएगा, और वो मास इस पॉइंट पर एक Gravitational field intensity लगाएगी। लेकिन यहाँ पर मास कम है, तो अगर मास कम तो Gravitational field intensity क्या हो जाएगा, ये भी कम। लेकिन यहाँ पर देखिए कि आर जो है वो कहीं ना कहीं आर क्या है, आर भी कम है, तो अगर यानी कि डिस्टेंस भी कम है, तो अगर आर कम, अगर एम कम होता है, फिर से कि अगर एम की वैल्यू कम होगी तो ई क्या होगा, वो भी कम होगा। लेकिन आर की वैल्यू अगर कम होगी तो ई क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आर जो है वो ई का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, जबकि एम जो है वो ई का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो एम कम होने से ई तो कम हो रहा है, लेकिन आर कम होने से ई क्या हो रहा है, ज्यादा हो रहा है। अच्छा, ये तो सिर्फ मैं इतने पोर्शन का बात किया। अब इस तरफ भी अगर हम डीएम मास काटते चले हर जगह, इस तरफ भी अगर डीएम मास हम हर जगह काटते चले, तो आप कहोगे कि सर इस तरफ तो ज़्यादा मास है तो इस तरफ तो फील्ड ज़्यादा लगना चाहिए। जी हाँ, आपका भी कहना सही है, क्योंकि मास ज़्यादा तो ई भी क्या हो जाएगा, ज़्यादा। क्यों? क्योंकि M is directly proportional to E। तो अगर एम बढ़ेगा तो ई भी क्या होगा, बढ़ेगा। तो इस तरफ ऊपर के लिए हम बात करें तो अगर हम इस इतने से ऊपर के पॉइंट का, इस पॉइंट का सिर्फ अगर इस हिस्से की बात करें तो इस हिस्से में एम कहाँ पड़ जा रहा है, ज्यादा पड़ जा रहा है। तो अगर जब एम ज्यादा पड़ जा रहा है तो ई भी क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। तो आप कहोगे कि सर तब तो फिर ये ऑब्जेक्ट इस, इस तरफ अट्रैक्ट होकर जाना चाहिए। जी नहीं, क्यों? क्योंकि इधर एम तो ज्यादा पड़ रहा है, लेकिन देखिए कि यहां से आर, आर भी क्या हो जा रही है, ज्यादा हो जा रही है। आर देखिए, कैलकुलेट कीजिए, ध्यान दीजिए कि यहाँ पर आर भी इस पॉइंट पी से आर की दूरी आर क्या हो जा रही है, ज्यादा हो जा रही है। तो आर ज्यादा होगा तो अगर आर क्या होता, R small R inversely proportional E के क्या होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। हम्म, ऐसे लिखो कि E is inversely proportional to R square, है ना, inversely proportional to R square. तो अगर आर ज्यादा होगा, अगर आर क्या होगा, इस तरफ लिख ले हम कि अगर आर ज्यादा होगा तो ई क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। तो यहां पर मास तो सर ज्यादा हो रहा है, लेकिन आर क्या हो जा रही है, आर भी ज्यादा हो जा रही है। और आर ज्यादा हो जाने से, दूरी ज्यादा हो जाने से, डिस्टेंस ज्यादा हो जाने से Gravitational field intensity क्या हो जा रही है, कम हो जा रही है। तो यहां पर इस वाले केस में क्या था कि मास कम तो Gravitational field intensity कम, लेकिन आर क्या था, कम, तो Gravitational field intensity क्या था, ज्यादा।
यहाँ ऊपर वाले पोर्शन में क्या है कि मास ज्यादा तो Gravitational field intensity ज्यादा, लेकिन आर ज्यादा तो Gravitational field intensity कम। और यही कारण है कि फाइनली हमें इनसाइड में भी Gravitational field intensity क्या मिल जाती है, तो जीरो। यही कारण है कि gravitational field intensity, gravitational field intensity inside the hollow spherical shell is zero. ठीक है, फाइनली तो आज भर हम आज यहीं तक हम आज करते हैं gravitational field intensity due to hollow spherical shell तक ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे सॉलिड स्फेरिकल, सॉलिड स्फीयर के बारे में, इसके बाद फिर half ring, full ring, quarter ring, है ना, इस तरह से हम Gravitational field intensity हम का पूरा लेक्चर जो है खत्म करेंगे। इसके बाद फिर हम पढ़ेंगे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। ठीक है, तो चलिए इसी तरह आप हमारे साथ वीडियो लेक्चर में बने रहें, वीडियो को कमेंट करें, लाइक करें एंड शेयर करें।